नमस्कार दोस्तों, Spiritual Gyan चैनल में आप सभी का एक बार फिर से स्वागत है। आशा करती हूँ आप सभी स्वस्थ और मस्त होंगे। इस वीडियो में आज हम जानेंगे गंगा ने क्यों अपने ही पुत्रों को नदी में बहाया था। शुरू करते हैं। हिंदू धर्म में माँ गंगा को सबसे पूजनीय नदी माना गया है। गंगा के संबंध में अनेक पुराणों में कई कथाएं पढ़ने को मिलती हैं। महाभारत के सबसे प्रमुख पात्र भीष्म भी माँ गंगा के ही पुत्र थे। आज हम आपको माँ गंगा से जुड़ी कुछ ऐसी रोचक बातें बता रहे हैं जो बहुत कम लोग जानते होंगे। ब्रह्मा ने दिया था महाभिष को श्राप। कौन थे महाभिष, जानते हैं। प्राचीन समय में इक्ष्वाकु वंश में राजा महाभिष थे। उन्होंने बड़े-बड़े यज्ञ करके स्वर्गलोक प्राप्त किया था। एक दिन बहुत से देवता और राजश्री, जिसमें महाभिष भी थे, ब्रह्मा जी की सेवा में आए। वहां गंगा भी उपस्थित थीं। तभी हवा के वेग से गंगा के वस्त्र शरीर पर से कुछ खिसक गए। वहां उपस्थित सभी लोगों ने अपनी आंखें नीचे कर लीं, मगर राजा महाभिष गंगा को देखते रहे। जब परमपिता ब्रह्मा ने यह देखा तो उन्होंने महाभिष को मृत्युलोक यानी कि पृथ्वी पर जन्म लेने का श्राप दे दिया और कहा कि गंगा के कारण ही तुम्हारा अप्रिय यानी कि अनिष्ट होगा और जब तुम उस पर क्रोध करोगे तब इस श्राप से मुक्त हो जाओगे। राजा शांतनु की पत्नी बनी गंगा। अब जानते हैं राजा शांतनु कौन थे। ब्रह्मा के श्राप के कारण राजा महाभिष ने पुरु वंश में राजा प्रतीप के पुत्र शांतनु के रूप में जन्म लिया। एक बार राजा शांतनु शिकार खेलते खेलते गंगा नदी के तट पर आए। यहाँ उन्होंने एक परम सुंदर स्त्री, वह स्त्री देवी गंगा ही थी, को देखा। उन्हें देखते ही शांतनु उन पर मोहित हो गए। शांतनु ने उनके समक्ष महारानी बनने का प्रस्ताव रखा। सुंदरी, जो कि माँ गंगा ही थी, ने कहा कि मुझे आपकी रानी बनना स्वीकार है, लेकिन मैं तब तक ही आपके साथ रहूंगी जब तक आप मुझे किसी बात के लिए रोकेंगे नहीं, ना ही मुझसे कोई प्रश्न पूछेंगे। यदि कभी आपने ऐसा किया तो मैं तुरंत आपको छोड़कर चली जाऊंगी। राजा शांतनु ने उस सुंदर स्त्री की बात को मान लिया और उससे विवाह कर लिया। इस तरह गंगा ने किया राजा शांतनु का अप्रिय।
जानते हैं। विवाह के बाद राजा शांतनु अपनी महारानी के साथ सुखपूर्वक रहने लगे। समय बीतने पर शांतनु के यहाँ 7 पुत्रों ने जन्म लिया, लेकिन सभी पुत्रों को उस स्त्री ने गंगा नदी में डाल दिया। शांतनु यह देखकर भी कुछ नहीं कर पाए, क्योंकि उन्हें डर था कि यदि मैंने इससे इसका कारण पूछा तो यह स्त्री मुझे छोड़कर चली जाएगी। आठवां पुत्र होने पर जब वह स्त्री उसे भी गंगा में डालने लगी तो शांतनु ने उससे रोका और पूछा कि वह यह सब क्यों कर रही है। उस स्त्री ने बताया कि मैं देव नदी गंगा हूँ तथा जिन पुत्रों को मैंने नदी में डाला था वे सभी वसु थे, जिन्हें वशिष्ठ ऋषि ने श्राप दिया था। उन्हें मुक्त करने के लिए ही मैंने उन्हें पवित्र नदी में प्रवाहित किया। आपने शर्त ना मानते हुए मुझे रोका, इसलिए मैं अब जा रही हूँ। ऐसा कहकर गंगा शांतनु के आठवें पुत्र को अपने साथ लेकर चले गई। वसुओं ने क्यों लिया गंगा के गर्भ से जन्म, ये भी जानते हैं। महाभारत के आदि पर्व के अनुसार एक बार पृथु आदि वसु अपनी पत्नियों के साथ मेरु पर्वत पर घूम रहे थे। वहां वशिष्ठ ऋषि का आश्रम भी था। वहां नंदिनी नाम की गाय भी थी। धो नामक वसु ने अन्य वसुओं के साथ मिलकर अपनी पत्नी के लिए उस गाय का हरण कर लिया। जब महर्षि वशिष्ठ को पता चला तो उन्होंने क्रोधित होकर सभी वसुओं को मनुष्य योनि में जन्म लेने का श्राप दे दिया। वसुओं द्वारा क्षमा मांगने पर ऋषि ने कहा कि तुम सभी वसुओं को तो शीघ्र ही मनुष्य योनि से मुक्ति मिल जाएगी, लेकिन इस धो नामक वसु को अपने कर्म भोगने के लिए लंबे समय तक पृथ्वीलोक पर रहना पड़ेगा। इस श्राप की बात जब वसुओं ने गंगा को बताई तो गंगा ने कहा कि मैं तुम सभी को अपने गर्भ में धारण करूंगी और तत्काल मनुष्य योनि से मुक्त कर दूंगी। गंगा ने ऐसा ही किया। वशिष्ठ ऋषि के श्राप के कारण भीष्म को पृथ्वी पर रहकर लंबे समय तक दुख भोगने पड़े। भीष्म को दिलाई श्रेष्ठ शिक्षा। गंगा जब शांतनु के आठवें पुत्र को साथ लेकर चले गईं तो वे बहुत उदास रहने लगे। इस तरह थोड़ा और समय बीता। शांतनु एक दिन गंगा नदी के तट पर घूम रहे थे। वहां उन्होंने देखा कि गंगा में बहुत थोड़ा सा जल रह गया है और वह भी प्रवाहित नहीं हो रहा। इस रहस्य का पता लगाने जब शांतनु आगे गए तो उन्होंने देखा कि एक सुंदर व दिव्य युवक अस्त्रों का अभ्यास कर रहा है।
और उसने अपने बाणों के प्रभाव से गंगा की धारा को रोक दिया है। यह दृश्य देखकर शांतनु को बड़ा आश्चर्य हुआ। तभी वहां शांतनु की पत्नी माँ गंगा प्रकट हुई और उन्होंने बताया कि यह युवक आपका आठवां पुत्र है। इसका नाम देवव्रत है। इसने वशिष्ठ ऋषि से वेदों का अध्ययन किया है तथा परशुराम जी से इसने समस्त प्रकार के अस्त्र शस्त्रों को चलाने की कला सीखी है। यह श्रेष्ठ धनुर्धर है तथा इंद्र के समान इसका तेज है। देवव्रत ही थे जो आगे चलकर भीष्म कहलाए। यहाँ से शुरू होती है महाभारत की स्टोरी।
तो कैसी लगी आप सबको ये कहानी कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताएं। इसके आगे की कहानी भी यदि आप जानना चाहते हैं तो कमेंट सेक्शन में लिख दें।
इसी तरह की और जानकारियों के लिए Spiritual Gyan चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।